हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान मौजूद है जिन्होंने न केवल अपनी पहचान बनाई है वैश्विक पटल पर बल्कि दुनिया भर का नाम भी रोशन किया है। दुनिया के जो एंटरप्रेन्योर्स है साथ ही देश के एंटरप्रेन्योर के लिए एक प्रेरणा स्रोत बनी हुई हैं। हमारे साथ मौजूद हैं Shahnaz Husain जी। शहनाज जी आपका बहुत बहुत स्वागत है DD News पर। आ, सबसे पहले आपसे ये समझना चाहूँगा नई सरकार आई है आ, जो आ, मोदी जी हैं वो उस जगह से आते हैं जहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। क्या कुछ आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं कि नरेंद्र मोदी जी करेंगे?
हमें उम्मीद है कि जो नया गवर्नमेंट है वो बहुत से चेंजेस लाएगा आम आदमी में और प्रायोरिटी देंगे ये हेल्थ और financial independence most important for women and education that's very important.
आप एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर है, दुनिया भर में आपका नाम है। आप क्या कुछ मैसेज देती है यंग एंटरप्रेन्योर्स को इस समय पे कि क्या कुछ करें, क्या कुछ उन्हें करना चाहिए उन यंग एंटरप्रेन्योर्स को अपना नाम भी दुनिया भर में मशहूर करने के लिए?
पहले छोटे बिजनेस से शुरू करें और फिर आगे जाकर वो बिजनेस बड़ा हो जाएगा। जैसे हमारे ही बिजनेस था, कितना छोटा था, अब इंटरनेशनल हो गया।
जी जी जी।
इनोवेशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अगर इनोवेशन नहीं होगा तो ग्रोथ नहीं हो सकता।
शहनाज जी, आपने मतलब फर्श से लेकर के अर्श तक का सफ़र किया है एक तरह से, तो क्या आपको लगता है कि कैसे एंटरप्रेन्योर्स को अपनी प्रायोरिटीज सेट करनी चाहिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है? क्या कुछ ध्यान में रखें अपने जब वो एक नया नया बिजनेस शुरू कर रहे हो या फिर एक नई शुरुआत कर रहे हो?
सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि उनको अपने आप में फेथ होना चाहिए, अपनी एबिलिटीज़ में, कि हम कुछ हासिल करेंगे। और एक बहुत ज़बरदस्त एटीट्यूड है, never give up.
Okay Shahnaz ji, आपके हर्बल प्रोडक्ट्स और जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स है दुनिया भर में धूम मचा रहे हैं। जाहिर तौर पर आपकी मेहनत है जिसकी वजह से लोग उसको इतना पसंद करते हैं। जाहिर तौर पर आपको तो अपने लिए भी टाइम नहीं मिल पाता होगा, लेकिन जब भी थोड़ा बहुत आपको फ्री टाइम मिलता है तो आप उसको कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करती हैं?
<laughs> अब लाइफ में प्रायोरिटीज़ फिक्स करना पड़ता है कि हमारा गोल ये है, अपना डायरेक्शन सेट करना पड़ता है। हमारे हिसाब से गोल इम्पोर्टेंट नहीं है, ये इम्पोर्टेंट है गोल इंसान किस तरह तक पहुँचे। सबसे बड़ी बात गोल अचीव करने में टाइम मैनेजमेंट है। अगर आप पास टाइम है तो उसके हिसाब से आप प्लान करें कि अल्टीमेट फाइनल जो डेस्टिनेशन है वो है आपको अचीवमेंट ऑफ your goal.
जी
फिर हर चीज़ उसके हिसाब से पैटर्न में फिट हो जाएगी।
जी। आप तो खुद एक एंटरप्रेन्योर है बेसिकली। एक एंटरप्रेन्योर क्या कुछ मुश्किलें फेस करते हैं, क्योंकि आपने भी अपने करियर की शुरुआत की होगी, आपने कई प्रॉब्लम्स फेस की होंगी शुरुआत के अंदर। क्या कुछ एंटरप्रेन्योर एक प्रॉब्लम फेस करते हैं और सरकार क्या कुछ कर सकती है एक बूस्ट देने के लिए उनके कॉन्फिडेंस को, उनके मोराल को, सरकार क्या कुछ कर सकती है?
सरकार को हमारे हिसाब से वोकेशनल सेंटर्स सेटअप करना चाहिए। मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि कोई चीज़ शुरू करने के लिए कोई लोन की ज़रूरत होगी। वो लोन एक तो गवर्नमेंट उनको आसानी से दे दे, ज़्यादा परेशान ना करे। और मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है कि रिटर्न करने के लिए ईजी रिपेमेंट प्लान हो।
आपके लाखों करोड़ों चाहने वाले हैं देश में नहीं दुनिया भर में, महिलाएं आपकी बहुत बड़ी फैन है, आ, लेकिन आ, वो आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि आपका मंत्रा क्या है लाइफ का, आपका गोल क्या है लाइफ का, आप क्या कुछ अचीव करना चाहती हैं, आप आगे आपके लिए और क्या नए गोल्स होंगे, किन ऊंचाइयों को और छूना चाहती हैं आप?
अब ऊंचाइयों को तो कोई लिमिट है नहीं। अब आप आसमान कुछ छूना चाहें तो वहाँ उसके आगे सितारे हैं। हम चाहेंगे कि आयुर्वेदा जो है हम लोग की तीन हज़ार साल पुरानी एक सभ्यता है, एक हम लोग की एंशिएंट सिविलाइजेशन है, जिसको वेस्टर्न वर्ल्ड ने कन्वीनियंटली आपकी नज़रों से हटा दिया। हम लोग ने कभी मेहनत भी नहीं की उसको आगे ले जाने के लिए। तो हर कंट्री में, हर एम्बेसी में एक हमारे ख्याल से डिपार्टमेंट होना चाहिए promoting India and Ayurveda internationally.
Shahnaz ji, एक बात कही जाती है कि हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है, लेकिन मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि आपकी सक्सेस के पीछे जो आपने इतना लंबा सफर तय किया है उसके पीछे किसका हाथ है?
My father, I worship my father.
ठीक है।
बस ज़िंदगी का उन्हें मिशन बना दिया कि जब तक तुम इस काबिल नहीं हो जाओगी कि तुमको किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े और तुम इंडिपेंडेंट नहीं हो जाओगी, मैं रेस्ट नहीं करूँ।
तो जाहिर तौर पर शहनाज जी हमसे बात करते हुए साफ तौर पर कहती हुई कि उम्मीद पे दुनिया कायम है और वो यही उम्मीद कर रही हैं कि देश का भविष्य आने वाला बहुत ही खूबसूरत है, क्योंकि यंग एंटरप्रेन्योर्स को अब आगे और भी बढ़ावा मिल सकता है। आपको हमारी खास पेशकश कैसी लगी आप हमें ईमेल के जरिए ज़रूर बताइएगा। हमारा ईमेल आईडी है D D biz morning at the rate Gmail dot com. फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।